देश में कोविड की तरफ फैल रहे H3N2 इन्फ्लुएंजा से पहली बार मौतों की खबर सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स में हेल्थ मिनिस्ट्री के सूत्रों के हवाले से दावा किया गया है कि हरियाणा और कर्नाटक में इन्फ्लुएंजा के एक एक मरीजों की मौत हुई है। देश में अभी तक H3N2 के 90 केस सामने आए हैं। पिछले दो महीनों से दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा और कर्नाटक समेत देश के कई हिस्सों में इन्फ्लुएंजा के मामले बढ़ रहे हैं। कोरोना महामारी के बाद फ्लू के बढ़ते मामलों से लोगों में डर है, क्योंकि इससे जूझ रहे मरीजों में कोरोना जैसे ही लक्षण देखने को मिल रहे हैं। बीते कुछ दिनों में दिल्ली और आसपास के इलाकों से कई ऐसे मरीज सामने आ रहे हैं जो 10-12 दिनों से तेज बुखार के साथ खांसी से परेशान हैं। एम्स के पूर्व निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने पिछले दिनों H3N2 influenza से लोगों को सावधान रहने की अपील की है। उन्होंने कहा कि ये कोरोना जैसे ही फैलता है, इससे बचने के लिए मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और बार बार हाथ धोते रहें। बुजुर्गों और पहले से ही किसी बीमार परेशान लोगों को इससे ज्यादा परेशानी हो सकती है। राजस्थान में H3N2 के कई केस सामने आ रहे हैं। इसकी चपेट में सबसे ज्यादा बच्चे हैं। इन्हें ठीक होने में 10 से 12 दिन का समय लग रहा है। बच्चों को आईसीयू तक में भर्ती करना पड़ रहा है। एसएमएस मेडिकल कॉलेज जयपुर में जनरल मेडिसिन डिपार्टमेंट के senior professor doctor Puneet Saxena ने बताया कि यहाँ ओपीडी में हर तीसरा चौथा मरीज तेज खांसी बुखार की शिकायत लेकर आ रहा है। उन्होंने कहा कि ज्यादातर मामले H3N2 के अलावा इससे मिलने upper respiratory infection, adenovirus, para influenza virus के हैं। ये वायरस मौसम के बदलाव के साथ एक्टिव होता है और तेजी से फैलता है। इसमें बुखार सामान्यतः तीन चार दिन तक रहता है, लेकिन कुछ केस में छह सात दिन में बुखार ठीक नहीं हो रहा। लेकिन कुछ केस में छह सात दिन में भी बुखार ठीक नहीं हो रहा। Bureau report, SMZ news India.